मानेवर अब मैं इस सदन में मनिपूर की बात करना चाहत। मानेवर मनिपूर में जो हिंसक गट्नाय हुई है वो क्यू हुई है क्या स्थिती है और इससे निपटने के लिए हमने क्या कुछ किया है इसकी डिटेल बात मैं अभी करूंगा परन्तु मैं विपख्स की इस बात से सहमत हूँ कि वहाँ पर हिंसा का टंडव हुआ है और इसी हिंसा के टंडव से कोई सम्म नहीं हो सकता मल दंग सपरभिन मों उनसे ज़्यादा दूख हमें पर्न्तु यह परिस्तिति जन्य मैं बताना चाहता हूँ इसी गट्नायों का समाजे नाते हमें सरमाई इस प्रकार की घटनाएं वहां हुई है इससे कोई इनका नहीं परन्तु यह जो घटना हुई है वो सर्मनाक है उस घटना पर राग्विती करना इससे भी ज्यादा सर्मनाक है मानने वर मैं बताता हूँ ओके प्लीज यह गल्ती आपकी है यह गल्ती आपकी है हम तो सवाल प्रिशने वाला है हमारे उपर दुबारा ही हम थोपने के कोशिश करें सियासत तो आप कर रहे हैं हम कहां सियासत कि प्रदान मंत्री गाए नहीं प्रदान मंत्री जी के प्रदान मंत्री जी के उपस्त्राइब मंत्री प्रदान मंत्री जी के प्रदान मंत्री एक ब्रांती देश भर की जनता के सामने फिलाई गई है कि यह सरकार मनिपूर से चर्चा मनिपूर पर चर्चा के लिए तयार नहीं है मैं आद भरे सदन के अंदर आपके माध्यम से सदन को बताना चाहता हूं कि सदन आहूद भी नहीं हुआ था मैंने पत्र लिखकर अध्यक जी से मांग की थी कि मैं चर्चा के लिए तयार हूँ इसमें समय बर्यादा मत बर्यादा उनको विरोध करना था और मैं कहना चाहता हूँ मेरी चर्चा से संतुरुष्ट न होते तो फिर कहते हैं प्रदान मंत्री करें प्रदान मंत्री विचार भी करतें मगर आप सदन में चर्चा ही न होने दो मनिस्पुर जैसे महत्वपुन मुद्दे पर ग्रू मंत्री को अपना पक्स में रखने दे कि इस प्रकार की डेमोक्रेटिक व्योस्ता चाहते हैं मन्नेवरी और क्या आप सोते हो कि सोर थराबा करकर आप मुझे चूप कर दोगे आप चूप नहीं कर सकते हो 130 करोड की जंता ने हमें चूण कर यहां बेजा है हमें सुनना पड़ेगा आप चूप नहीं कर सकते हो मन्नेवर मैं आज बताना चाहता हूं और बड़ी संवेदना के साथ आपके माध्यम से इस देश के 130 करोड लोगों के सामने मनिपुर की हल्या इंसा क्यों हुई है और क चल रहा है और सचनक ने क्या उपाय कि यह भी बताना चाहता को मनेवर मैं पास्ट में मनिपुर में क्या हुआ यह भी बताओं अब मैं जब बताओं तब यह कहेंगे कि पुरानी बातों को हमें सुनाने के लिए कह रहे ओं ना जी मैं समेधन से लादमी हूं माने और मैं पूरानी बातों को राजनीतिक हिसाब किताब के लिए नहीं सुना रहा है इसलिए नहीं सुना रहा कि आपके समय में भी हुआ ता हमारे समय में भी हुआ होता है होता है का एप्रोच हमारा नहीं है यूपी एका एप्रोच हमारा एप्रोच होता है का नहीं है हम टॉलरेट नहीं कर सकते हैं मैं पुरानी इंसाओ को इसलिए बताना चाहता हूं कि मनिपुर की नसले इंसाओ के सभाव को जनताने जानना पड़ेगा नसले इंसाओ मनिपुर से करीब करीब साड़े छे साल से मनिपूर में भारतिय जनता पार्टी की सरकार हैं मनिपूर में भारतिय जनता पार्टी की सरकार के छे साल पर्यों चे साल में मनिपूर में एक भी दिन कर्फिय नहीं डाल लगा है कि मनीपुर के अंदर एक भी दिन बंद नहीं घ्या है ईक दिन ब्लॉकेड नहीं हुआ और उगरवादी हिंसा लगबग-लगबग सम disposition तो चे साल का भारतिय पार्टि के शासन का इतिहास कहता है धोजार एक्कीस में हमारे धेश कीपडोस में म्यानिमार में। ऑन्यानमार में वहाँ पर उनाचा रिखाशन आया और एक कुपी डेमोकरिक फट है इस ने लोक्तंतर के लिए आंदोलन चालू करा इैं। जब कुकी डेमोक्रेटरीक फंड ने लोगतंतर के लिए अंदोलन चालू करें, वहां की मिलेटरी साशन इन पर कडाई करना शुरू की, रभीस बनाना शुरू की, और चुकी म्यानमार की बॉर्डर, फ्री बॉर्डर है, मानिवर वहां फैंसिंग नहीं है, और आज से नहीं आजाद हुए तब से नहीं है, फैंसिंग नहीं है, तो बहुत बड़ी मात्रा में, मिजोरम और मनिपूर के अंदर, कुकी भायों का वहां सरना थी यहां आना शुरू हुआ, मैं इसलिए कहना चाहता हूं मानिवर, कि कि उनका जगडा मनिपूर की मिलेटरी से था, और कभी शुरू हुई, इसलिए वो यहां पर आ रहे, मानिवर, हजारों की संख्या में, कुकीज, आदिवासी भाई यहां आना शुरू हुआ, और परिवार बसने लगे, कहां बसने तो जंगल में बसने लगे, और एक प्रकार से मनिपूर के बाकी हिस्सों में, एक असुरक् बॉर्डर को घुला नहीं कर सकते, बॉर्डर बनानी पड़ेगी, फैंसिंग खनी है, हमने 10 किलो मेटर फैंसिंग पूरी कर दिये, 60 किलो मेटर का काम चालू है, और 600 किलो मेटर का सर्वे चालू है, आपने 2014 तक कभी फैंसिंग नहीं की, हमने दुरंदेसी से 30 में धंगे ह हुए 21 में ही फैंसिंग का काम शुरू कर दिया था 10 किलोमेटर ट्रायल फैंसिंग बन चुकी है 60 किलोमेटर का काम चालू है और 600 किलोमेटर का सर्वे बागी जिससे ए घुसपेट को रुका जा सकी फिर एक अंडेस्ट खड़ा होने लगा कुरकि वहाँ जनसांखी की बहुत नेना एक खोटी है मानिवर घाटी में कुकी भाई रहते हैं पहाड पर ट्रायबल भाई रहते हैं तो उनके गाटी में मता ही रहते हैं और पहाड पर कुकी और नागा ट्राइबल भाई रहते हैं तो एक जन सांखिकी के बडलाव का बड़ा दबाव रहता है कि हमारी संख्या हम अल्पमत में आजाएंगे तो इसके लिए हमने लगबग लगबग जनवरी महिने से हमने वहाँ पर जितने भी सरनाथी आये थे उनको परिचय पत्रक देनी की सुरुआ कि उनका थम इंप्रेशन लिया और थम इंप्रेशन और आई इंप्रेशन को वाटर लिश्ट और अधारकार के नेगेटिव लिश्ट में डालने का काम किया ऐसा नहीं है म मंत्रा लएकि कंट्रोल में कोई आँख मुंद कर सुआ है 2023 में दंगा हुआ 2021 में हमने फैंसिंग चालू करें 22 में 22 में हमने फैंसिंग चालू करें और 2023 की सुरुआत में हमने थम इंप्रेशन और आई इंप्रेशन लेनी की सुरुआती और उसको भारत के वाटर लिश्ट और आधार के नेगेटिव लिस्ट में डालने की फिर भी ये जिस प्रकार से संख्या बरती गई एक असुरक्षा की भावना मते ही लोकों में फेलती गई मानेवर ये जो वहाँ पर एक फ्री रेजी है नेपाल की तरह वहाँ पासपोर्ट नहीं चाहिए अब ये मत कहना है कि हमने क्यों नहीं करा 1968 से करा हुआ है उन्नी सो अरसट से समझोता है भारत और ब्रह्मदेश की सरकारों के बीच में कि बॉडर के 40 किलोमेटर से जो अंदर आएगा या यहां से 40 किलोमेटर से वाजा उसको पासपोर्ट नहीं चाहिए इस समझोता है किसी को रोकना भी बढ़ती इतने में एक अफ़ा फेल गई 29 तारीक एपरिल को कि 58 वसाहते जो थी सरणार्थ युकी उसको गाउं गोसित कर दिया गया अब गाउं गोसित करते करने की अफ़ा से ही घाटी में बहुत बड़ा अंडेश्ट शुरू हुआ है और वो अंडेश्ट को भी हमने मा गोसित जंगल गाउं गोसित किया जंगल गाउं गोसित करते जो वसायत थी उसको तो उनको लगाए पर्मेंट अब यहीं बस राए तो एक अंडेश्ट खड़ा हुआ उसके बाद में आग में तेल डालने का काम हाई कॉट मनिपूर के एप्रिल महिने में हाए हुए एक फ सफद पत्र लिया ना भारत सरकार के ट्राइबल डिपार्टमेंट का लिया ना भारत सरकार के घुरू मंतरा लिया ना मनिपूर सरकार का लिया और अचानक ही कह दिया कि 29 एप्रिल के पहले 29 एपरिल के पहले मताई जाती को ट्राइबल गोसिप कर दिए इससे पहाड पर बहुत बड़ा अंडेश्ट हुआ ट्राइबलों में बड़ा अंडेश्ट हुआ कि अब मताई ट्राइबल बन जाएंगे तो हमारी नौकरियों स्पर्दा का बाव होता है और स्वाबाविक है एक कोई कानूनी पक्रिया के अगारे एक ओडर कर दिया जिसके कारण उपर भी नीचे अल्ड़ेडी अंडेश्ट चालु था उपर भी अंडेश्ट हुआ और तीन तारिक को एक रोली इसे बढ़े सब्सक्राइब को रखने, ये इस परिस्थिती को आप यह क्यों नहीं का यह क्यों नहीं क्या इस तरह से आप तुल्णा मत 문제 इसे प्रिश्थिति जन्य बड़ी तसकरी म्यानमार की और से मनेपूर की और हुई है इसके व्यापार से भी बहुत बड़ा अंडेश्ट हुआ है मगर जो क्लिंचिंग चीद थी वो कॉर्ट का जज्जमेंट थी उसकी अंटिम तारिक 29 में थी और इसके विरोध में एक जुलूस निकरा जुलूस में दोनों ग्रूपों के बीच में भिलंत हुई और देखते देखते घाटी में और पहार पर दोनों जगे एक दूसरे पर हमले करना हिंसा करना सुरू हो गया मनेवर अब दो सवाल है कि हिंसाव सुरू करने के बाद क्या किया मैं उस पर बाद में जाता हूं इतनी ही सांती से को फ押ावि मन में कोई कीशी चीद से भागना नीं चाहता भागना मेरा सभावी नहीं है मैं किसी भी चीद से भागना मागा मंअ मगरमद मनीपूर की नसली हिंसाओं के इत्यास को समध्ना प्राईए गाज़ पीवी नर्सी माराव जी प्रदान मंत्री थे, राजकुमार दोरोंद्र सिंग कॉंग्रेस के नेता मुख्य मंत्री थे और नागा कुकी संगर्स हुआ, नागा कुकी भी नसलिय हिंसा थी मंत्री और उस वक्त साड़े 700 लोग मारे गए, 200 लोग गायर हुए, 45,000 लोग सरणार अब यह कहते हैं, प्रदान मंत्री जी क्यों नहीं बोले, 700 लोग मारे गए थे, 200 लोग गायर हुए, 45,000 लोग सरणार थी बने, आपको मालूम है, जवाब किस ने दिया, मानेवर, इनको मालूम है, जवाब किस ने दिया, मुझे नहीं बोलने देते, मानेवर, इतनी जगन ने गटना हुए, भारत सरकार से किसी ने मुलाकात की क्या था, टैबल मिनिस्टर गया, ना जी, समाज कल्यान विभाग के मंत्री गए, ना जी, होम मिनिस्टर का क्वेस्चन ड़स नोट एराई, मुझे गए, ना जी, और जलबाजी नहीं है, बड़ा मेहतुपूर मुद्दा है, मुझे पूरा बताना है क्या से, संसत के अंदर विपक्स बोलते बोलते ठक गया, गुरु मंत्री जवाब देने के लिए खड़े नहीं हुए, मोस ने जवाब दिया मानेवर, और ये लोग प्रदान मंत्री देवो मां से, पूरा पार्लामेंट होल्ड करे हुए, मानेवर, उननिस सो तिरानवे में, दूसरी बार संगर्ष हुआ, मता ही पंगल संगर्ष हुआ, सो लोग मारे गए, वो भी एक साल तक चला, और राज्य सभा में, गुरु मंत्री ने जवाब दिया, बस, लोग सभा म में, और ये कह रहे हैं, प्रदान मंत्री जवाब दिया, मुलाकात की, किसी ने ने, ना गुरु मंत्री ने, ना मोस ने, किसी ने ने, फिर इंदर कुमाल गुजरा लाए, 97-98 में, कुकी पाईते संगर्ष हुआ, साड़े तीन साल, साड़े तीन सो लोग मारे गए, एक साल तक चला, चर्चा ही नहीं हुए, स्टेटमेंट भी नहीं हुए, सवाल भी सारे खारीज कर दिये गए, और ये कहते हैं, प्रदान मंत्री जवाब दे, और मैं डेवन से कह रहा हूं, मानेवर, मैं जवाब देने के लिए तयार हूँ, मेरी ड्यूटी है, मैं देश के प्रत नहीं दोगे, अब तो बोलने ही दोगे जादा, मैं पहले की बात कर रहा हूं, पहले की बात कर रहा हूं, और हमारे गोरगाई जी कहते हैं, मौन तोडने के लिए लाया गया, अरे भई मौन रखने वाले तो हार गए और वहाँ बैठ गए, हम तो बोलने वाले हैं, पर निताओं के नाम है सुनना है तो बता दू आप खड़ेोट फडैंढ़ कर के हां तो मैं बता देता हूं मैं शुनना मानुआ है महैं नेवर किना मान में 2004 में संप मर्में बाद में 2004 में मन मह Harley सिंग जी थे ऑव इबो व किसी जी थे लगबख 1700 लोगों के एंकाउंटर हो एक 1700 लोग एक तरफा वर्दी से ऐसा वहां मानते हैं मैं नहीं मानता हूँ मैं तो व्योस्ता में विश्वास रखने वाला हूँ वहां लोग मानते हैं वर्दी से की हुई नसली इंसाथ है वन थाउजन सेवने सुप्रीम कौट ने संग्यान दिया देर सारी एसाइटिया वनी मगर किसने जवाब दिया कोई नहीं एक चर्चा नहीं ना मिनिस्टर अब मुझे बताईए बई चिदनम्बरम साब थे और वहां राज्यसभा में मेरा हिसाब मांगते थे मुझे बोलने नहीं देते मैं आपके माध्यम से देश की जनता को कहना चाहता हूँ एक परिस्तिती जन्य नसली इंसा है इसको रादनिती का मुद्दा नहीं बनाना चा तीन चार पांच मैं पूरे देश को बताना चाहता हूँ इस देश के प्रधान मंत्री ने रात को चार बज़े भी मुझे फॉन किया है और दूसरे दिन साड़े छे बज़े मुझे फॉन से उठाया भी इस देश के प्रधान मंत्री ने है औरे कह रहे है मोधी जी ज्यान ही रखने माने वर तीन दिन तक लगाटार हमने यहां से काम करने का काम किया 16 विडियो कॉंफरेंस करी 36,000 लोग सिक्यूरिटी फोर्सी सीए पीएफ के वहाँ पहुचा है वायू सेना के विमानों का उप्योग किया चीप सेक्रेटरी बदल दिया गया डीजीपी बदल दिया गया शूरक्सा एडवाईजर भेद दिया गया चीप सेक्रेटरी भारत सरकार ने बेजा डीजीपी भारत सरकार ने बेजा सुरक्सर एडवाईजर भारच सरकार ये सब चार तारिक की साम को समाप्त हो गया था तीन को हिंसा हुई चार तारिक को समाप्त हो गया था और ये कहते हैं 356 क्यों ना लगाया 356 तब लगती है जब हिंसा के समय राज्यसरकार कोपरेट न करे हमने डीजीपी बदल दिया उन्होंने भारत सरकार के डीजीपी को सुकार कर लिया हमने चीप सेक्रेटरी बदल दिया उन्होंने भारत सरकार के चीप सेक्रेटरी भेजे हुए चीप सेक्रेटरो मैं यही कह रहा हूं समध नहों तो नहीं आएगी भी सियम तब बदलना पड़ता है जब कॉपरेट न करें इसी हम कॉपरेट कर रहा है बी जी पी सुरकसाज सलाकार इस सब को हमने बदला है मानिवर अब बैट जाओ बैट जाओ खूपिया आप इतनी चिंता करो कि मैं आसाम पड़ना जाओ मानिवर यूपिये के सासन में वहां नाका बंदी की जाती थी ब्लॉकेट लगाये जाते थे एक साल में 149 दिन से 30 दिन तक कब ब्लॉकेट रहा पांच साल तक ब्लॉकेट लगे और उस वक्त पेट्रोल के दाम 1200-1200 रुपिये तक पहुचे थे हमने 28 दिन में पूरा काम पूरा करकर रेलवे को वहां पहुचा है और अबाधीत रूप से आज सप्लाई वहां पर चालू है और दामों को बढ़ने नहीं अबाधीत रूप से और इतनी कठीन परिस्तित कि कुकी एरिया में मतहीं ड्राइवर नहीं जा सकते मता ही एरिया में कुकी ड्राइवर नहीं जा सकते हम असाम से ट्रक भी लाए ड्राइवल भी लाए सेना को भी लगा है और जाकर डामों को हमने कंट्रोल करने का काम किये है मनेवर मैं हिंसा की भी आंकड़े देना चाहता हूँ मैं क्यों कह रहा हूँ कि आप राद्मिती कर रहा हूँ मैं लोजिक के साथ कह रहा हूँ मन्यवर अब तक 152 लोग मारे गए इसमें कोई छुपाने की जरूरत नहीं है यह सूस्यल मीडिया के जमाने में छीप भी नहीं सकता है और हमारा स्वभाव भी छीपाने का नहीं है मन्यवर 152 लोग मारे गए इसकी एनालिसिस क्या है मैं मैं 107 मारे गए मैं मैं आज हम अगस्त में जून में 30 मारे गए जुलाई में 15 मारे गए और अगस्त में अब तब 4 मारे गए मन्यवर मैं मैं जो 107 मारे गए उसमें से 68 लोग 3, 4 और 5 में पहले 3 दिन में ही मारे गए मैं इसके माध्यम से एक कहना चाहता हूं मन्यवर कि हिंसा दिरे-दिरे कम हो रही है हम हिंसा में की आग में होता बाता हो है कि आप जिरूँ जानके है हमने का हो हेलिकॉप्टर से多 जाही है कि नई के पुलीस ने रोकना पड़ा फिर तीन गंटे तक All India लाइव कराकर ये नाटक देश को दिखा है और फिर चार बजे दूसरे दिन हेलिकॉप्टर से चले गए भई हेलिकॉप्टर से चले जाते तो क्या पती थी हमने सुरक्षा की पूरी वेवस्ता की थी परन्तु इस प्रकार की काम करने के लिए वहाँ जाना इसको पॉलिटिक्स कहते हैं गगोज आप वहाँ जाते हैं तो कॉपरेट करिए चुराचानपूर जाने से कोई नहीं रुकड़ा हम हेलिकॉप्टर से भेज रहे हैं आप जाना नहीं चाते नहीं में बाई रोड ही जाओंगा चलो बाई रोड जाना है जनता को कि मत क्या आप मांते हैं आप क्या मांते हैं कि सरकार को आप इस तरह से परिशान करेंगे चाहे वहां की वह यहां की जनता नहीं जानती है जनता है सारा जानती है और पहचानती भी है इसलिए मैं कह रहा था दिरंजन जी चले गए मैं पॉलिटिक्स नहीं कर रहे तो मैं बता तरहां पॉलिटिक्स करें मानेवर हमने लगबग लगबग 14898 लोगों को एरेश्ट किया है और हर केस की 1106 एफायर रजिस्टर कर दी गई है अब अन्त में जो सर्मनाख वीडियो आया मैं इसके बारे में भी कहना चाहता हूँ मानेवर एवीडियो चार मई के दिन की दुर्भाग्यपुंग गतना है दुनिया में किसी भी जगह पर किसी भी स्तान पर किसी महिला के साथ किसी युवा महिला के साथ इस तरह की गतना समाज के नाम पर धब्बा है इसका कोई समर्थन नहीं कर सकता है नहीं सदन कर सकता है ना कुछ political party ना कर सके हैं यहां की ना वहां की मेरे मन में चोटा सा सवाल मेरे मन में तो नहीं आया कुछ मिट्रा के मीडिया के मिट्र जो उपर बैठें उन्होंने डाल दिया अगर किसी के पास वीडियो था तो वीडियो डीजीपी को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए अगर किसी के पास वीडियो था तो पुलिस तंत्र को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए उसको सारवजन नीक करना चाहिए वो महिला के सनमान की तो सोचो जाजी इंटेलिजेंस का सवाल नहीं था वहां उस वक्त इतने हूर्दंग में एक मीट एक मीट एक मीट एक मीट इंटेलिजेंस के पास नहीं आया मगर आपको देना चाहिए दाया नहीं देना चाहिए आपको देना चाहिए जढ़ाए नहीं देना घठाम पिरी ह hacks मानेवर फिर भी हुए मैं टाइमिंग में ज्यादा नहीं जाना चाहता सुनिये न भाई में टाम ज्यादा जाना नहीं चाहता वाज़ Almighty विडियो की ब्वाइस्पी था मैं पर आरोप नहीं कर रहा हूं किसी के ब्वाहई भी था अगर उसने ड्जीपीक' को दे दिया होता तो पांच तारिख को ही पकड़ गए उते क्योंकि जिस दिन वीडियो दिया उसी दिन वीडियो की कॉपी पर से हमने फेस आइडेंटिफिकेशन सौप्टिवेर का उप्योग करते हुए सरकारों के डीटा के साथ मिलान करते हुए नौ के नौ लोगों को एरेस्ट कर दिया और वो आज ट्राइल फेस करें है जैने उस वक्त मानेवर मैं सांती के लिए किये गए प्रयासों को भी सदन के सदस्यों को बताना चाहता हूं मानेवर मैं वहां तीन दिन रहा तीन रात रहा मेरे साथी नित्यानां जी क्टेइस दिन तक लगातार वहं है even ho payments पहली आ内 कोई गया पहली बार में ही गया हूं अब तक कोई नहीं गया इतने सारे हैं ृफंफी मैंने जो मानेवर हमने इस सारी की जांच के लिए हाइकोट के सेवा निवरूत नहाएदिस का एक कमिशन बना दिया है जिसमें एक IPS और IS अपसर भी है मानेवर अध्यक्स राजयपल महोदे को